हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना न भूले तो मैं आप से नवेदन करना चाहता हूँ कि धरहों धीर हुए हैं सुठ चारी चार पुत्र होंगे यह नहीं कहा कि दो होंगे वह एक मांगा था तो दो के लिए कह देना चाहिए था कि चिंता मत करो, तुम एक की आसा लेके आए हो, मैं आसिर बात देता हूँ, कि दो फुत्र होंगे, या ये कह देना चाहिए, कि तीन पुत्र होंगे, ब्रमा बिश्रू महिश जैसे, क्यों मैंजी, तीन होंगे, या ये कह देना चाहिए था, कि पांच होंगे या छे होंगे या यह कहना चाहिए था कि दस होंगे या आठ होंगे लेकिन चार का योग क्यों बिठाला गया चार पत्रों के लिए क्यों कहा गया तो आप कहोगे चार की संख्या अच्छी होती है तो क्या दोकी संख्या खराब होती है लेकिन इसमें संख्या का क्रम नहीं है इसमें क्रम इस प्रकार का है एक संत का मत है एक हमारे देश के बड़े विद्वान हुए हैं इस समय वो नहीं है साकेत वासी हो चुके हैं उन्होंने कहा कि चार फल हैं ये अर्थ धरम, काम और मोक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् लेकिन संतों ने कहा कि हम लोगों के मत से तो ये चार स्रिष्टी की प्रमुख विवस्थाएं ये अलग से भाव है समझ में दिये स्रिष्टी की ये चार प्रमुख विवस्थाएं याद रखना अमेरिका का संतुलन अमेरिका का राष्टपती नहीं बनाए बैठा है बारत का संतुलन बारत का राष्टपती और प्रधान मंत्री नहीं बनाए बैठा है अगर प्रधान मंत्री और राष्टपती के हाथ में भारत का संतुलन होता तो जम्बू कस्मीर में भूकंप नहीं आता गुजरात में भूकंप नहीं आता ये सरकार के बसकी बात नहीं है ना गुजरात सरकार बबस्था ये दे सकती है ना उरिशा की सरकार दे सकती है ना किसी प्रांथ की सरकार दे सकती है ना भारत सरकार दे सकती है और अमेरिका खोपड़ी खराब कर ले अपनी समझ रहे हो कि नहीं लेकिन वह भी संतुलन नहीं बना सकता आप को होगे फिर तो याद रखना स्रिष्टी के संतुलन के लिए किसी सरकार ने स्रिष्टी को चार प्रमुख विवस्थाएं नहीं दी हैं बलकि सरकार नहीं देती हैं स्रिष्टी को विवस्था स्रिष्टी को विवस्था अगर देता है तो संतों का आसिरवाद देता है इसलिए बसिष्टी जी ने आसिरवाद दे दिया क्या आसिरवाद दिया धरहों धीर कुई है सुत ज्यारी ओ त्रभुवर विदेती भगती भै हारी त्रभुवर वो लो स्रिष्टी हो गया ना त्रभुवर अब आप विचार करना भगती भैहारी तो चार स्रिष्टी को कौन-कौन सी विवस्थाओं की आवस्था है इस चार प्रमक विवस्थाएं कौन-कौन सी है तो समझना पहली विवस्था संपूर स्रिष्टी को आनंद की आवस सकता है किसकी आवस सकता है आनंद की आवस सकता तो आनंद कौन देगा याद रखना सतरंज खिलाने वाला और खिलने वाला नहीं देगा क्रिकेट का खिलाडी सचन तेंदुल कर आनंद नहीं दे सकता है समझ लेना नाचने वाला अप्पा बच्चन आनंद नहीं दे सकता है आनंद कौन देंगे ये तो सब तुमारा चणिक आनंद है ना थोड़ा सा तुमने देखा आज कल टीवी पर प्रचार आता है सत्य के बारे में भी लोगों ने जाने क्या क्या नहीं निकाल दिया एक बार में टीवी देख रहा था तो उस पर आया एक लड़का बोला मम्मी आज का सत्य क्या है का हमाम एक हमाम सा उनका प्रचार आया ना तो वो लड़का कहता है मम्मी आज का सत्य हमाम हमाम है सक्थ धर्म न दूसर सक्थ समान है न कि हमाम याद रखना ये सब धर्म का जनाजा निकालने के लिए तीवी पर तेली बीजन पर आ रहे हैं और ऐसा दुस्पर चार लोगों ने कर रखा है मैं तो कहता हूँ कभी कभी धर्म का संदेश देने वाले लोग ही धर्म का विरोध करने के लिए टेली बीजन पर आ जाती एक बार मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ लेकिन आप सर्थ समझदार बैठे हैं एक बार एक गुरू ने आदेश दिया कि हम कल साड़े साथ वजे टेली बीजन पर दिख्षा देने के लिए आएंगे साड़े साथ वजे समग्र सिस जो है समय से उपस्थित हो जाएं और जैसे ही समस्थ सिस इखटे हुए अपना पूजन की सामगीरी लेकर के पहुँचे और ठीक साथ बज़ के एक मिनिट पर गुरदेव आ गए उन्होंने का पवित्र हो जाईए पहले सब सिस्थों ने उस बिदी से अपने आपको पवित्र किया क्योंकि बताने वाला तो कोई था नहीं किसी ने यहाँ डाला जल तो किसी ने यहाँ डाला कौन बताने वाला है कोई मार्फ दर्सक है ही नहीं अप यहाँ आप सब काम हो रहा है बस का आप आप लोग त्यार हो जाईए हाँ कान को टी बी के सामने करिए और जैसे कान को टी बी के सामने से सोने किया इतने में लाइट चली गई अब गुरू चले गए और चेला अपने घर चले गए और सारी पूजन की सामिक्री वहीं नीचे गिर गई बताईए क्या है यह सब यह सब धर्म के साथ खिलवार हो रहा है यह हमारे समातन धर्म की परमपरा नहीं है सिस्सों की संख्या बढ़ जाए तो क्या हम तेली विजन पर मंतर देखर के इस सिस्सों की संख्या बढ़ा सकते हैं याद रखना अगर गुरू सिस्स को सुईकार नहीं करता है तो इसकी चिंता सिस्स ना करे लेकिन सिस्स ने अगर गुरू को सुईकार कर लिया है तो जतना सजीव दरोनाचार से अरजूल को धरोर विद्या का गяхन प्रापत हुआ था जतना मित्य के दरोनाचार से एक लब्य को ग्हान प्रापत हो गया था इसलिए सिस्टी की आस्था तो होनी चाहिए इसलिए द்रम के शाथ खिलवार नहीं होना चाहिए आज बशिष्टी जी महराज ने कहा चिंता मत करो चार फुत्र होंगे ये चार स्रिष्टी की विवस्था है तो विचारवान शोता हो जरा विचार करना स्रिष्टी को पहले किसकी ज़रूरत है आनंद की तो आनंद के रूप में किसको दिया कहे बस्रिष्टी जी ने आसिरवाद दे करके सारी स्रिष्टी को आनंद दे दिया स्री राम जी को भीज करके जो आनन्द सिंध सुखरासी सीकरते त्रई लोक सुपासी जो आनन्द सिंध सुखरासी सीकरते त्रई जो आनन्द सिंध सुखरासी अच्छा आनन्द के रूप में स्री राम हुए तो केवल फ्रिष्टी को आनन्द की आवस सकता है इसके अलावा और किसी की जरूवत नहीं है नहीं दूसरी विवस्था की आवस सकता क्या आनन्द आपके जीवन में हो लेकिन भोजन की परियाद विवस्था नहो तो संतौलन खराब हो जाएगा की नहीं हो जाएगा भोलो आज की सरकार यही तो संतौलन मिठालना चाहती है कि भूंके को भोजन मिले गरीबों को भोजन मिले वो पूरा गरीवों का भोजन सरकार ही खा जा जा केवल सम्मिदान बनता है सारी स्रिष्टी को भोजन कोई सरकार नहीं दे सकती है एक परिवार को भोजन देना मुश्किल की बात है सारी स्रिष्टी को भोजन कौन दे सकता है तो कह संतों का आसिरवाद इसलिए संक्य ने आसिरवाद दे करके स्रिष्टी को दूसरी ववस्था दिया क्या कभे सुभरण पोसन कर जोई उता करना मभरत यस होई इसलिए स्रिष्टी को दूसरी ववस्था दिया स्रिष्टी को भेज करके महत्मा भरत सारे विश्व का भरण पोशन कर रहे हैं याद रखना विदेशी लोगों को इस बात पर गर्व नहीं करना चाहिए कि हमने बहुत विकास किया है इसलिए हमारे देश में कोई बेरोजगार नहीं है कि सबको रोजगार मिल रहा है लेकिन याद रखना अमेरिका में भी अकाल पड़ गया था क्यों बहीं पड़ गया था कि ऐसा सुनने में आया था अब सत्तो या सत्त बढ़ रही है ना बढ़ रही है दीरे दीरे बढ़ेगी यहां की घटे भी वहां की बढ़ेगी क्योंकि संतोलन तो बनाना है भाई तो मैं आपसे नेदन करना चाहता हूँ आपी बेरोजगारी बढ़ रही है तो याद रखना सारे विश्व को भोजन देने की बवस्था किसके हाथ में है बरत जी के हाथ में तो संत में दूसरी बवस्था भरत के रूप में सारे स्रिष्टी को भोजन दिया है भरण पोशन की जिम्मेदारी सोफी है इसलिए आज भरत जी महराज दूसरी बवस्था स्रिष्टी की शमाले हुए है अच्छा भोजन भी आपको मिले आनंद भी आपको मिले लेकिन याद रखना ओशाविन लादें जैसे राक्षा साथ को परेशान करने लगें तो भोजन और आनंद दो सिकंद में छिन जाएगा आपका कि नहीं छिनेगा बोलो तो इस पर नियंतर पाने के लिए तो आप कहेंगे तीसरी ववस्था क्या है इसके लिए भी दी गई है हाँ बहुत बढ़िया वाथ है तीसरी ववस्था के रूप में कौन है के जाके सुमरल तेरे पुनासा ओ नाम सत्रुघन वेद प्रकाशा नाम सत्रुघन वेद प्रकाशा अब आप होगे सत्रुघन सत्रुघन नाम लेने से क्या राक्षा समर जाएंगे तो याद रखना हमारे हाँ सत्रगन को बेद प्रकाशा बेद का अवतार सत्रगन को माना गया है किसका अवतार माना गया जैसे विश्रू के अवतारी भगवान राम है और श्री भरत है ऐसे ही बेद के अवतार कौन है स्री सत्रगन जी है और याद रखना हम वईरंग राक्षसों की बात नहीं कर रहे हैं आपके अंदर भी तो राक्षस बैठे हैं कौन-कौन से राक्षस बैठे हैं तो जरा तुलसी दाजी से पूछो तुलसी दाजी कहते हैं प्रव हम बहुत परेशान हैं कहा क्यों परेशान हो तुलसी ने का इसलिए हिर्दय में राक्षसों ने अजितार पा लिया राक्षस बैठ गए हिर्दय में हिर्दय में तो तुलसी मैं बैठा था तुम्हारे हिर्दय में तो मैं बैठा था लेकिन अब राक्षस क्यों बैठ गए तुलसी राजी केते ममिख्रदय भवन प्रभु तोड़ा तह आये बसे बहुचोड़ा मैं एक यमितबत मारा ओ सुने लमोर फुकारा अब सुनिये लगुवर रामा लूटे तस करतो धामा आप बैजे थे मेरे हिर्दय में यह आपका घर है लेकिन हे प्रभू इसमे चौर बैठ गए है चौर कौन है लुटेरे बैठ गए है कौर है लुटेरे काम, क्रोध, लोभ, मोह बोले यह लुटेरे हैं की नहीं यह राक्षास हैं की नहीं ओसा इल्लादें गैसे राक्षस को गोली से मारा जा सकता है लेकिन काम, क्रोध, लोभ, मोह, रूपी राक्षस को किसी बंदू की गोली से नहीं मारा जा सकता है कैसे मारा जा सकता है बेदवानी से यह जो बेदवानी हो रही है उफदेश आफ्दू रहे हो बोलो ये हिरदय के जो विकार है ये सम नश्ट हो रहे हैं कि नहीं वो ये विकारों का नश्ट होना ही राक्षसों का नश्ट होना है यही एक उपाय है तो सत्रुगन वेद है इसलिए वेदवानी से स्रिष्टी के जनप्रानियों के समस्त विकार नश्ट होंगे इसलिए सत्रुगंजी को किसलिए भेजा गया है अंदर के राक्षसों को शमाप्त करने के लिए ये तीसरी स्रिष्टी की ववस्था हो गए अच्छा चोथी ववस्था क्या है तो याद रखना चोथी ववस्था यह है कि राक्षस भी अंदर के समाप्त हो जाएं आनंद भी मिल जाएं भोजन भी परियाप्त मिलें लेकिन हम राट को सोएं और सुबह जाग ना पावें और मक निउ उपर हो जाए और लेंटर नीचे हो जाए बोलो भाई तो सारा आनंद भोजन दो सेकेंड में समाप्त हो जाएगा इसलिए प्रत्वी का संतुलन बनाने के लिए चोथी विवस्था के रूप में लच्छण धाम राम प्रिये सकल जगत याभार ओ गुरु बसे इस्ट तहे राखे हूँ लच्छमन नाम उदार इसलिए लच्छण धाम राम अप्रिये शकल जगत आधा ये प्रत्वी किस के ऊपर है किस के ऊपर है सेशनां के ऊपर और ये सेश को किसने बेजा है मात्मा बसिष्ट के आशिरबाद बेजा के नहीं बेजा इसलिए ये स्रिष्टी के लिए चार व्यवस्था हैं इसलिए चार व्यवस्था के रूप में ये चार पुत्र हैं पहली व्यवस्था मैंने बताई आनंद दूसरी व्यवस्था भरण पोशन तीसरी व्यवस्था कि जो हिरदय में राक्षस हैं उन राक्षसों को समाप्त करने के लिए लक्य सत्रुगंजी क का योगदान और प्रत्वी के संतुलन के लिए स्री सेश्णांग का योगदान समझ रहे हो न यह चार विवस्था हैं तो यह किसके आसिरवाद से मिली चार विवस्था है संत के आसिरवाद से इसलिए विवस्था अगर कोई दे सकता है तो वह संत दे सकता है संत का आसिरवा हो गया अच्छे जैसे चारों पुत्रों का जन्म हुआ एक व्यक्ति मुझसे कहने लगा सुवामी जी एक बात बताईए कि संसार में हम भी आए और संसार में भगवान भी आए तो भगवान के आने में और मेरे आने में कोई अंतर समझ में आया मैंने का बहुत बड़ा अंतर आया क्या मैंने का तुम सजा भोगने के लिए हो किस के लिए हो सजा भोगने के लिए हो उने तो भगवान भी तो आये मैंने का नहीं जो अपराद करता है उसको सजा होती है और जब सजा होती है तो जेल के अंदर पहुचता है कहा पहुचता है जेल के अंदर कोठरी में बंद कर दिया जाता है लेकिन जब कारागार मंत्री आता है तो फिर उसी कोठरी में वो जाता है क्यों वही कारागार विवाग होता मरे हैं जेल मंत्री जिसको कहते हैं एक विवाग है वो भी जाता है तो जिस कोठ्री के अंदर अपराधी बंद है उसी कोठ्री के अंदर जेल मंत्री पहुँच गया लेकिन दौनों की परस्थिती में अंतर हुआ की नहीं हुआ बोलो भई एक अस्थान है एक ही जगह दौनों लेकिन एक अपराधी है लेकिन दूसरा अपरादी नहीं है वो क्या है? वो है जेल का निरिक्षण करने के लिए गया है क्यों भई? इस समय वो है निरिक्षण के रूप में है जेल का निरिक्षण करने के लिए गया है और जिसने अपराद किया है वो सजा भूगने के लिए गया है तो मैंने कहा जीव सजा भोगने के लिए संसार में आता है और परमात्मा संसार का निरिक्षण करने के लिए संसार में आता है बस इतना ही अंगर इसलिए परमात्मा किसके रूप में आता है निरिक्षण के रूप में निरिक्षण करने के लिए आता है इसलिए हम लोग ऐसा नहीं कह सकते हैं कि संसार में तो सब सजा भोगने के लिए आते तो परमात्मा भी आया नहीं भगवान तो निज़क्षड करने के लिए आये हैं तो आज भगवान अजुध्या में आ जाते हैं भगवान की पहली यात्रा आयुध्या से मिथला की होती है पहली यात्रा याद रखना रामचर्प मानस में चार यात्राओं का वर्णन है क्रमशाव पहली यात्रा भगवान स्री राम के द्वारा होती है आयुध्या से लेकर के मिथला तकी यात्रा इस यात्रा को हम लोग कहते हैं कि वगवान की बिवाह यात्रा कौनसी यात्रा है बिवाह यात्रा लेको बिवाह बिवाह सिर्गवीर बिवाह और एक होता है बिआह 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 में और बिवाह में अंतर है बिवाह किसे कहते हैं बिवाय कहते हैं कि दूला बाहवाय दुलहन बाहवाय बराती बाहवाय भोजन बाहवाय रसगुल्ला बाहवाय लड्डू मालपुआ बाहवाय जिसमें बाहवाय हो वो है बिवाह और बिवाह है जिसमें आह आह हो टीवी आह पूलर आः, पंखा आः, डवलमेट आः, दसलाख रुपया आः जिसमें इतना ज़्यादा लेन देन हो जाए कि रीड की हदिये ही तूटी आए वो है बिआः जिसके साथ आः जुड़ी हो और आज आप देख रहे हो न ये दहेज के दानों के कारव है बिवाह नहीं हो पा रहे हैं, बिआः हो रहे हैं बोलो हो रहे हैं कि नहीं इसलिए साथ हाँ स्री राम जी का तुस्त्री रगवीर बिवाह है जे सप्रेम गावएं सुने तो भगवान की पहली यात्रा युद्या से मिठला तक की हुई इस यात्रा का क्या नाम है बिवाय यात्रा और इस बिवाय यात्रा के कर्म में आप को ओगे बिवाय में तो बिवाय की फलसुर्ती तो है नारी को प्राप्ट करना है ना तो भगवान ने इस बिवाय की यात्रा में एक नारियों को प्राप्त नी किया तीन तीन नारियों को प्राप्त किया बोलो किया कि नी और भगवार ने तीनों के साथ बिवार अलग अलग किया इस विवाय यात्रा में पहली नारी के रूप में तारका मिली राम जी मिली कि नी मिली और हम आपसे प्रार्फना करते कि आपके बिवाय की यात्रा में आपको तारका ना मिले आजकल ज़्यादातर तारकाई ही तुम मिल रही है क्यों मिल रही कि ही मिल रही है इसलिए तुम लोग परेशान हो तारका कोई भी बात के लिए आप पत्नी से गो सुन तारका करोद कर दाई अच्छा हमसे से करें हो तारकाई मिल रही है एक बार तो एक आदमी घर में आया वो पत्नी से बोला ठंडी बहुत है जल्दी पानी गरम करो पत्नी यूं बैठी चेयर पर आख से आख मिला के देख रही है तो कहता सुनती नहीं हो मैंने कहा दिया पानी गरम करो नहीं तो पत्नी बोली नहीं तो क्या करोगे ठंड़ी से ना लूंगा यह आदि आज कर तो तारका ही मिल रही है बिबाय में भगवान राम को भी पहले तारका ही मिली लेकिन भगवान स्री राम ने तारका को देखा तो तारका का मरन किया क्या किया मरन पहले यात्रा के पहले कर्म में तारका और दूसरे कर्म में आहिल्या और तीसरे कर्म में माता जानकी क्यों भगवान ने तीनों के साथ अलग-अलग बिवार किया क्या तारका का मरन किया और आहिल्या का तरन किया वो जानकी जी का बरन किया यह तीनों अंतर भगवान में किये एक नहीं किये चले द्यात मुनिदीन दिखाई तो सुन ताड का पुद कर धाई एक कई बाल प्राण हर लीना तो तीन जान तहीं निजे पद दीना भगवान ने उसका मरण किया अहिल्या जब भगवान को मिली तो भगवान श्री राम ने देखा कैसे देखा वो ले पूछा मुनही देखो तार्गा को देख करके भी भगवान ने पूछा और अहिल्या को देख करके भी भगवान ने पूछा जैसे तार्गा दोड़ी तो विश्वामित्र जी ने कहा राम जी ने कहा गुर्देव ये कौँ विश्वामित्र जी ने कहा पहले मैंने बता दिया था ना कि तारगा मिलेगी इस मार्ग में दो मार्ग हमने बताये थे पहले हम तिराहे पर खड़े हुए थे तो एक मार्ग तो अजुद्या की ओर गया था और दो मार्ग हमारे आश्रम की ओर आये थे तो उस तिराहे पर राम हमने तुमसे पहले ही कह दिया था कि ये जो मार्ग है ये बड़ा छोटा मार्ग है इस मार्ग से आस्रम में बहुत जल्दी पहुचा जा सकता है लेकिन ये संबेदन सील छेत रहे अती संबेदन सील छेत कहा क्यों? बोले ये थोड़ा बिहार और छार खंड को क्रास कर रहा है जिसमें नकसली रही रही है ये अती संबेदन सील मार्ग है है मैं? इसलिए स्री राम अगर जल्दी पहुचना है तो फिर इस मार्ग से चला जाए जो अती संबेदन सील है और थोड़ा सा टाइम लगेगा ये मार्ग जो है समय से पहुचाएगा इसमें बिलंब लग सकता है तो लक्षमर जी ने तुरंत कह दिया कि आप इसकी चिंता मत करो नकसलीयों से हमने पटलेंगे जगमा सखा निसाचर जेते लचमन हनाई निमिसमा देती इसलिए आप जिंता मत करो जैसे राम जी ने उस छोटे यात्रा उस छोटे रास्ते से प्रवेश किया तुरंत ताल का दोड़ी सुम ताल का करोद करदाई विस्वामितर जी से राम जी ने का ये कौन ये कौन का ये राक्षसी है इसलिए राम इसका बद करो राम जी ने का गुरू जी आपने ये का था आदी संबेदन सील छेतर है इस छेतर में राक्षस रहते हैं लेकिन ये तो राक्षसी है और आप करें इसको मारो तो ये तो अबला है अबला और हम रगवन्सी अवला पर हाथ नहीं उठाते बिश्वामित्र जी ने कहा तो पहले कहना चाहिए था ये तुम को जब वो आकरमर कर रही है तब कह रहा हो के हाथ नहीं उठाते अगर तुम हाथ नहीं उठाओगे राम तो ये तीनों पर हाथ उठा देगी अभी आवला नहीं समझना चाहिए जाने कितने रसी मुनियों को खा गई यह वो अवला है इसलिए राम इसका बद करो राम जी ने उसका बद किया बद करने के बाद जैसे आंगे का क्रम प्रारंब किया तो दूसरी नारी पाशान के रूप में मिल गई ना पाशान की शिला वहां पूछा बगवान राम ने पूछा मुनहीं सिला प्रभू देखी सकल कथां कहीं विसे की जैसे पूछा की यह कौन तो पूरी कथा विस्वा मित्र जी ने सुना दी अब जब कथा विस्वा मित्र जी सुनाने लगे तो इमानदारी से बताओ अहिल्या की कथा थी के बिठा बोलो बैजी सकल कथा मुन कहीं सकल कथा मुन कहीं तो कथा थी अहिल्या की के अहिल्या के जीवन में बिठा थी बिठा थी बिठा तो राम जी ने सुनकर के कहा गुर तो सुनने में तो इसके जीवन की पूरी व्यथा लग रही है आप कहते कथा बिस्वामित्र जी ने कहा राम बस यही अंतर है इसके जीवन में व्यथा है लेकिन आज इसकी कथा बन गई कहा क्यों बोले जिस जीव के वारे में कहने वाला महत्मा हो और सुनने वाला परमात्मा हो तो जिस जीव के जीवन की व्यथा को कहने वाला महत्मा होता है और सुनने वाला परमात्मा होता है तो उस जीव की व्यथा व्यथा व्यथाना होके कथा हो जाती है इसलिए रहुनंदन आज यह कथा हो गई इसकी क्योंकि क महत्मा वो सुनने वाला परमात्मा बोलो सुनने वाला कौन था परमात्मा वो कहने कथा इसलिए इसकी ये कथा है गोतम नारी साप बस उपल देहे धरदीर और चरण कमल रज चाहिती अब तो क्रिपा करहू रघवीर क्रिपा करहू रघवीर अब इसके उपर आप क्रिपा करिए भगवान ने का कि अब फिर समस्या सामने खड़ी हो गई अब लाको हम रघवन्सी कभी मारते नहीं है लेकिन हम रघवन्सीयों ने आपकी आग्या का पालं करते उए उस अविला का बद कर दिया लेकिन अब आप कहते गोतम नारी साप वस ये रिशी पत्नी है और हम छत्री हैं हम छत्री है और ये रिशी पत्नी है इमानदारी के साथ बताओ चत्री के चरन ब्रामन चूता है कि ब्रामन के चरन चत्री चूता है बोलो बोलो हाँ अरे आप लोग तो बड़े समझदार स्रोता हो बहुत जल्दी जबाब दे देते हो और बड़े सुविग के स्रोता मिले यहाँ कहीं कहीं तो ऐसे स्रोता मिलते हैं कि माथा खड़ाब हो जाता है सुनके एक जगए जो है एक स्रोता बीच से खड़ाओ के बोला स्वामी जी बर्णा नाबर्थ तंगा नाम सेले के दहनतनों मानवा तक हम लोगों को रामाइन याद है एक एक स्रोता यहां पूरी रामाण याद किये बैठा है हमने का तब तो हम अच्छे स्रोता हूँ के बीच में आ गए अब मैंने का जड़ाइन का परिक्षन भी तो कर लूँ तो मेरी आदत है कि मैं जब परिक्षन करता हूँ तो कह देता हूँ कभी कभी चौपाई भूल जाता हूँ आप लोग याद दिला दिया करो तो मैंने का कभी कभी मैं चौपाई भूल जाता हूँ तो तुम लोग सब पूरी रामाण याद किये बैठे हो एक एक सोता पूरी रामाण को पर चुका है याद किये बैठा है इसलिए याद दिला दिया करो चौपाई भूल गाते हैं तो कभी-कभी नीचे से बोल दिया करो कहें बिल्कुल स्वामेजी आप तो वे फिक्र हो के बोल ये मैं मुश्कराया अलका सा और मैंने परिक्षन किया तो मैं बोलते-बोलते कह गया मैंने का सीता के बिलाप सुनभारी अब मैंने का नीचे की अरधाली नहीं उठ रही बताओ सोता हो तो जो सोता खड़ा हुआ था वही खड़ा हो गया उसने का नीचे की अरधाली है मंगल भवन ये मंगल हारी